आज हम आपको बताने जा रहे हैं संत गुरु घासीदास जी के बारे में। ये कौन थे, इनका महत्व क्या रहा है। संत गुरु घासीदास का जन्म 18 दिसंबर 1756 को छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में गिरौद नामक ग्राम में हुआ था। उनके पिता का नाम महगूरी दास और माता का नाम अमरोतीन था और उनकी धर्म पत्नी का नाम सफूरा था। गुरुजी को ज्ञान की प्राप्ति छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के सारगढ़ तहसील में बिलासपुर रोड में स्थित एक पेड़ के नीचे तपस्या करते वक्त प्राप्त हुई। गुरुजी घासीदास जी ने आजीवन समतामूलक समाज की स्थापना के लिए संघर्ष किया। छत्तीसगढ़ के लोगों के सामाजिक और आर्थिक उन्नति के बाद किसी महापुरुष योगदान रहा है तो वह सामाजिक क्रांति के अग्रदूत, समानता के संदेश वाहक एवं छत्तीसगढ़ के उदारता संत गुरु जी घासीदास जी का रहा है। माना जाता है जहां आज गुरु जी घासीदास पुष्प वाटिका की स्थापना की गई है, संत गुरु घासीदास जी का जन्म ऐसे समय हुआ जब समाज में छुआछूत, ऊंच नीच, झूठ कपट का बोलबाला था। ऐसे समय में गुरु घासीदास ने सतनाम पथ के माध्यम से जाति आधारित आदित्यचर, छुआछूत और वर्ग व्यवस्था पर करारा प्रयोग प्रहार किया, जिससे काफी दलित वर्ग ही नहीं अपूर्ति आदिवासी और पिछड़े तबके का एक बड़ा हिस्सा संतनामी बनने के स्वयं को रोक नहीं पाया। इस क्षेत्र का सबसे बड़ा जाति आंदोलन था जिसने लोगों को संतनामी बनने के लिए प्रेरित किया एवं समाज में समाज को एकता, भाईचारा तथा समरसता का संदेश दिया। घासीदास जी ने समाज के लोगों को सात्विकता जीवन जीने की प्रेरणा दी। 28 मार्च 1860 को ग्राम ओरावाद में जब बालक दास अपने अनुयायी के घर भोजन कर रहे थे, तभी वहां के दुष्ट मानसिकता के जातिवादियों ने उन पर हमला बोल दिया। चूंकि वे निहत्थे थे और हमलावरों की संख्या सैकड़ों में थी, इस कारण वह न ही अपने दो अंगरक्षकों सहारा को जोदाई को बचा सके। इस तरह उन्होंने सतनामी पंथ के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। हालांकि आज भी गुरु जी के वंशजों द्वारा सतनाम आंदोलन चलाया जा रहा है हेतु, लेकिन उनका तेज बालक दास के काल जैसा नहीं है। इस तरह कहा जा सकता है कि बाबा जी ने जिन आदेशों के लिए संघर्ष किया उन्हें व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए। हमें समझना होगा और देश तथा समाज की रक्षा के लिए तत्पर रहना होगा। साथियों, हमें यह बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि हमारे पूर्वजों का संघर्ष और बलिदान व्यर्थ नहीं जाना चाहिए। हमें उनके बताए मार्ग पर अनुधारणा करनी चाहिए। बहुजन नायक मान्यवर काशी साहिबाजी ने वह कर दिखाया जो उस दौर में सोच पाना भी मुश्किल था। सच अक्सर कड़वा लगता है, इसलिए सच बोलने वाले भी अप्रिय लगते हैं। सच बोलने वालों को इतिहास के पन्नों में दबाने का प्रयास किया जाता है, पर सच बोलने का सबसे बड़ा लाभ यही है कि वह खुद पहचान कराता है और अंधेरे में चमकते तारे की तरह चमकता रहता है। तो सच बोलने वाले लोगों से लोग भले ही घृणा करें, पर उनके तेज के सामने सबको झुकना ही पड़ता है। सच एक तरह का पानी होता है जिसे कहीं पे भी थोड़ा सा भी रास्ता मिल जाए वो वहाँ से निकल लेता है। इसी तरह सच को कभी दबाया नहीं जा सकता और सच पे चलने वाले लोगों को कभी रोका नहीं जा सकता। जो सच की लड़ाई लड़ते हैं वह अक्सर कामयाब ही हो जाते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।